विवेक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार आज आपको आईपीएल के पॉइंट टेबल्स के बारे में बताऊंगा कि अभी कौन सी टीम टॉप पे है और कौन सी टीम बॉटम पे है। सबसे पहली बात, कल जैसा मैच हुआ, कल छठा मैच आईपीएल का कंप्लीट हो चुका है और कल का मैच जो था Sunrisers Hyderabad versus Royal Challengers Bangalore के बीच था, जिसमें आरसीबी ने मैच को जीत लिया था। तो चलिए बात करते हैं Point Table में कौन सी टीम किस जगह पे है और किस बैट्समैन को गोल्ड ऑरेंज कैप मिला है और किस बैट्समैन को क्या मिला है, सब चीज़ें बात करते हैं बॉलर्स को। तो जैसा कि देख सकते हैं मेरे सामने ये इंडियन प्रीमियर लीग का 2021 सेशन का सीज़न का Point Table से, और ज़्यादा मैचेस तो अभी हुए नहीं हैं, तो इस वजह से जो है ये आपके सामने है। चलिए मैं वन बाई वन करके आपको बता दे रहा हूँ। पहला मैं पहले लेवल पे जो है, यानी फर्स्ट पोजीशन पे जो टीम है वो बड़ा ही सरप्राइजिंग है, आरसीबी, जो कि आज तक एक भी आईपीएल का टूर्नामेंट नहीं जीत पाई है, ना ही ट्रॉफी जीत पाई है, बट इस बार कुछ अलग ही अंदाज में दिख रही है आईपीएल की टीम। डिविलियर्स तो अपने अंदाज में हर सीजन में रहते हैं, बट विराट कोहली डिविलियर्स दोनों की जोड़ी ज़बरदस्त काम कर रही है अभी। आरसीबी ने टोटल दो मैचेस खेले हैं, दो मैचेस में इन्होंने दोनों के दोनों जीत लिए हैं और इनका जो नेट रन रेट है वो plus zero point one seven five है और इनके पास टोटल अभी पाँच चार पॉइंट्स अवेलेबल है। ठीक है, उसके बाद जो सेकंड पोजीशन पे टीम आती है वो दिल्ली कैपिटल्स, जिन्होंने एक मैच खेला है और एक मैच ही जीता है। इनका जो नेट रन रेट है वो ज़ीरो पॉइंट सेवन सेवन नाइन है और टोटल पॉइंट्स इनके दो हैं। मुंबई इंडियंस ने दो मैचेस खेले हैं, एक मैच जीती है मुंबई इंडियंस, एक मैच हारी है और इनका नेट रन रेट है ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव और इनके पॉइंट्स हैं दो। पंजाब ने एक मैच खेला है और एक मैच जीता है और उनका रन रेट है, नेट रन रेट है पॉइंट टू हंड्रेड और जो पॉइंट्स है वो दो पॉइंट्स हैं। केकेआर ने भी दो मैच खेला है, एक मैच जीती है केकेआर, एक मैच हारी है। इनका नेट रन रेट पे कोई फ़र्क नहीं है और दो पॉइंट इनके भी अवेलेबल हैं। राजस्थान रॉयल्स बड़े ही गड़बड़ सिचुएशन में है क्योंकि इन्होंने एक मैच खेला और एक मैच ये हार भी गए। अभी इनका जो नेट रन रेट है वो माइनस में चल रहा है और इनके पॉइंट्स ज़ीरो हैं। हैदराबाद की टीम का भी सेम वैसा ही हाल है, दो मैच हैदराबाद की टीम ने खेला है बट दोनों मैच हैदराबाद की टीम हार चुकी है। सीएसके की बात अगर की जाए तो सीएसके आप जानते हैं गेम चेंजर टीम है, कभी भी अपने आप को चेंज कर सकती है और बिल्कुल बॉटम से टॉप पे आने का मतलब पावर रखती है। तो सीएसके की टीम ने एक मैच जीता है, खेला है सिर्फ और एक मैच वो हार चुकी है और इनके भी पॉइंट्स टेबल में जीरो पॉइंट्स है, यानी कि जो बॉटम पे है वो सीएसके, एसआरएच और राजस्थान रॉयल्स हैं और जो टॉप पे हैं वो आपके RCB, Delhi Capital and Mumbai Indians है, जो कि तीन टीमें हैं। तो ये तो पॉइंट्स टेबल की बात हो गई। अब स्टैट्स में देखा जाए तो कोई ख़ास अभी तो है नहीं, ज़्यादा मैचेस हुए नहीं हैं, तो इस वजह से इसमें कुछ फ़ायदा नहीं है डिस्कस करके। जैसे ही मैचेस आगे बढ़ते हैं मैं स्टैट्स भी आपको बताता चलूँगा। और बाकी बस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।